जैहिंतर नमस्कार मेरे सेर सेर नियो बहुत सारे बच्छों के कमेंट आ रहे थे पिछले वीडियो में पोस्ट को लेकर क्या सर ऐसे सी जीडी में पोस्ट चेंज कर सकते हैं अभी भी क्यों इस बार क्यों ऐसी बाते आ रही है क्योंकि सभी को पता है जो CISP की पोस्ट थी व कई राजों में एक भी पोस्ट नहीं थी जैसे गल्स एक भी पोस्ट नहीं थी बाट में एक की तो उन लड़कीों ने और लड़कियों नेखी कई ने आजका इस बाकी सब बचों ने या तो यस सब डाली है या ITBP या SSP SSB CRPF या NIA ज्यादा तर बत्सों ने यही पोस्ट ला लिए CSP बहुत कम ने डाली है तो इसका फाइदा किसको मिलेगा पहले तो मैं बता दूँ कि अब आपको पोस्ट चेंज करने का मौका बिल्कुल भी नहीं मिलेगा हर बार भी नहीं मिलता ना इस बार मिलेगा भले ही पोस्टे बाद में एड की गई हो क्यों क्योंकि SSC GD में ऐसा पहली बार नहीं वा कि किसी डिपार्मेंट की पोस्टे एड की गई हो SSC GD के अगर आप रिकॉर्ड देखो कि मैं आप उता दू 2011 फिर 2013-14 की जो वेकेंसी थी और 2016 जिस वेकेंसी में लगा था इन सभी में पोस्टे बढ़ाए गई थी बाद में और किसी में ही बाद में पोस्ट चेंज करने का मोका नहीं दिया गया था पोस्ट आप चेंज नहीं कर सकते हैं जो आपने भर दी हैं वही मिलेगी वो कब मिलेगी जब आपके up to the mark नमबर होगे जैसे मान लोगी BSF की कटोब गई है 83 और आपके 83 से उपर नमबर है तो आपको BSF मिल जाएगी अगर 83 से कम है और मान के चलोगी जैसे CRPF की गई है 78 तो बले हैं आपने BSF first choice दिये लेकिन आपको मिलेगी कौन सी CRPF मिलेगी यहांकी जो मेरिट रहती है डिपार्मेंटली वो रहती है नमबर के अदार पे जैसे आपकी जो भी choice रही हो जैसे ज़्यादा दर बच्चे क्या करते है SSF choice देते हैं अब SSF की कटोब सबसे हाई जाती है अब सबसे हाई जाती है ज़्यादा बच्चे देते हैं लेकिन जब उनके नमबर कम आते हैं तो फिर उनको क्या करते हैं कि इनमें से किसी और वेकेंसी में जिसमें भी पोश्ट एक खाली रहती है तो उनमें ढाल देते हैं तो जिन बच्चों ने मालो कि first switch SSF दी और अगर CISF के साब चूंके नमबर होए तो उनको CISF मिल सकती है ठीक है उनके चांसे से CISF मिलने के लेकिन जिन्होंने BASP दिये या ITVP दिये SSB दिये first switch तो उनके तो 100% चांसे कि अगर उनके अच्छे नमबर होंगे तो उनको यह मिलेगी और कम नमबर होंगे तो भी कम चांस है कि उनको CISF मिले लेकिन जिन्होंने SSSF यह न यह first switch दिये उनके चांस है कि उनको CISF मिल जाए बाकि आप पोस्ट नहीं बदल सकते लेकिन एक बात ध्यान रखना हो आपने जिस जिले से जिस राज़े से फोरम बढ़ा है उस जिले के आपके पास में डोमीशेल सेटिफिकेट होना अतियाओ शक है नहीं तो जब final merit लगेगी ना उससे भी पहले कई बच्चों के फोरम रिजेक्ट किये जाते हैं जब आपका documents verification होगा जब आपका DB होगा मान के चलिए कि आपने क्या किया है फोरम तो बढ़ दिया था जिस समय जब आपने बढ़ा तब नक्सल एरिया से अब आपके पास में वहाँ का domitial है यह जिसको मूल निवास बोलते है residency certificate ही नहीं अब आपने क्या किया वहाँ पर दूसरे जिले का लगा दिया अब मान लो जो जिला आपने पहला बढ़ा वह आता है नक्सल में अब आपने लगा दिया बोर्डर जिले का तो आपका फोरम रिजेक्ट हो जाएगा ध्यान रखना इस बात का तो आपने जिस भी जिले से बनाया है उस जिले का आपके पास में domicile certificate होना चाहिए जै हिंद जै भारत लाद लो